Hello everyone, welcome to my YouTube channel Pharma Medical Care. I am Dr. Zainab and I am Doctor of Medicine and Pharmacy.
आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन सा बेस्ट टाइम है और बेस्ट वे है जिससे आप जल्द और आसानी से pregnant हो सकते हैं। अगर आप इस हवाले से डिटेल में जानना चाहते हैं तो मेरी ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा। So without any further delay let's start the video.
First of all नीचे दिए गए रेड subscribe button को क्लिक करके मेरे चैनल को subscribe कर लें और साथ दिए गए notification bell icon को भी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
सबसे पहली बात, आप अपने पीरियड्स या माहवारी को समझ लीजिए। पीरियड्स से मुराद मेंस्ट्रुअल साइकिल या माहवारी है। हर खातून का माहवारी का साइकिल मुख्तलिफ होता है। किसी का 21 दिन का, किसी का 35 और किसी का 45 दिन का होता है। तीनों सूरतों में आपकी माहवारी या पीरियड्स का साइकिल नॉर्मल कहलाया जाएगा, क्योंकि हर खातून की जीन्स, फिजियोलॉजी यानी जिस्मानी फंक्शन, मेटाबॉलिज्म एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। मसलन अगर आपको माहवारी फर्स्ट फरवरी को आई और अगली माहवारी या पीरियड्स आपको 28 फरवरी को आए हैं तो इसका मतलब आपका पीरियड्स का साइकिल 28 दिन का हुआ। और उसी तरह अगर आपको फर्स्ट फेब के बाद अगली माहवारी 7 मार्च को आई तो मतलब आपका साइकिल 35 दिन का हुआ। और बिल्कुल उसी तरह अगर आपको फर्स्ट फेब के बाद अगली माहवारी 17 मार्च को आती है तो इसका मतलब हुआ आपका साइकिल 45 दिन का है। तीनों सूरतों में ये नॉर्मल माहवारी कहलाई जाएगी। अब ज़रूरी बात यह है कि कैसे जल्दी pregnant होने में इस माहवारी का ताल्लुक है। ऊपर बताए गए हर साइकिल का आधा कैलकुलेट कर लें, यानी 28 दिन के साइकिल का आधा हुआ 14 दिन। तो अगर आपको पीरियड्स फर्स्ट फेब को आए हैं तो ठीक चौदहवां दिन आपका ओव्यूलेशन डे कहलाएगा। इस चौदहवें दिन में दो दिन प्लस कर दें और दो दिन माइनस कर दें तो 12 तारीख से 16 तारीख तक आपकी ओव्यूलेशन डेट्स बनेंगी, यानी इन दिनों में एग्स फर्टिलाइजेशन के लिए रेडी होंगे और pregnant होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो 12 से 16 तारीख तक अगर वो खातून इंटरकोर्स करती है तो pregnant होने के चांसेस मैक्सिमम है। याद रहे, एग एक सेल की तरह होता है और बहुत नाजुक सा होता है जिसकी कुल लाइफ 24 घंटे होती है। अगर वो फर्टिलाइज ना हो तो ख़त्म हो जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बताती चलूँ, स्पर्म की लाइफ बहत्तर घंटे से सात दिन तक होती है। इसके अलावा याद रखें, अगर आप जल्दी pregnant होना चाहते हैं तो फॉलिक एसिड का इस्तेमाल रोज़ करें।
एड फॉलिक के नाम से टैबलेट मार्केट में मौजूद है, वो टैबलेट ज़रूर खाएं क्योंकि ये जल्द pregnant होने में भी मदद देती है और अगर आप pregnant हो गई हैं तो ये बच्चे के ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड बनने में मदद देती है और बर्थ डिफेक्ट से भी बचाती है। सबसे अहम चीज़, सेहतमंद औरत ही एक मजबूत माँ होती है। अपनी हेल्थ का ख़ास ख्याल रखें, खाना पीना अच्छा रखें, हेल्दी खाने का इस्तेमाल करें, जंक फूड बिल्कुल ना खाएं और लेज़ी लाइफस्टाइल से बाहर आएं, क्योंकि जितनी आपकी सेहत अच्छी होगी हर लिहाज से और आपका जिस्म तवाना होगा, उतने ही चांसेस हैं कि आप जल्द pregnant हो सकें। डेली एक्सरसाइज करें और मोटापे से बचें ताकि बीपी शुगर के मसलों से भी आप बच सकें, क्योंकि वो माँ जिसको शुगर और बीपी की बीमारी है उसको pregnant होने के बाद कॉम्प्लिकेशंस का सामना करना पड़ता है। उम्मीद है आपको इन डिटेल समझ आ गई होगी कि कैसे जल्द pregnant हुआ जा सकता है। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.